हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, ये जो कटिंग देख रहे हैं आप न्यूज़पेपर की, इसमें कुछ न्यूज़ दी गई है। ठीक है, यहाँ लिखा है ग्रुप डी के बाईस हज़ार पदों पर भर्ती का पंद्रह दिन में शेड्यूल जारी हो जाएगा और ये जो है सीईटी जो है इसके लिए फरवरी में आयोजित कराया जाएगा, यानी कि ग्रुप डी के लिए है। अभी आपने, आपको पता होगा ग्रुप सी का जो आपका सीईटी है वो हो चुका है और ये भी कौन लेगी, आपकी एनटीए लेगी। इसके लिए 1200 से ज़्यादा सेंटर बनाए जाएंगे और 2023 तक ऐसा कहा जा रहा है कि भर्ती प्रक्रिया क्या हो जाएगी, पूरी हो जाएगी। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ लिखा है प्रदेश में ग्रुप डी के बाईस हज़ार पदों पर भर्तियों के लिए जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है और ये जो एचएसएससी है इसके अनुसार पंद्रह दिन में भर्ती का विज्ञापन जारी हो जाएगा। इसके लिए जो सीईटी है वो आपका फरवरी में आयोजित कराया जाएगा। डे दस लाख से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो इसके लिए एग्ज़ाम देंगे। ठीक है, इसके लिए भी जैसे आपका ग्रुप सी का एग्ज़ाम हुआ था दो शिफ्टों में वैसे होगा और इसमें बारह सौ से ज़्यादा सेंटर बनाए जाएंगे। ठीक है, और जो पेपर होगा आपका मेन पॉइंट ये है कि आपका पेपर किस आधार पर होगा। जैसे आपका ग्रुप सी का एग्ज़ाम हुआ है 95 मार्क्स का, वैसे ही आपका ग्रुप सी जो डी है उसका एग्ज़ाम होगा 95 मार्क्स का। इसमें जो 25 परसेंट होंगे वो हरियाणा जीके से संबंधित होंगे, तो हरियाणा जीके आपको ज़रूर करनी है। ठीक है, और यहाँ पर और क्या कहा गया है इसमें, जिस तरीके से वो आपका एग्ज़ाम हुआ है ग्रुप सी वाला, सेम उसी पैटर्न पर यह एग्ज़ाम लिया जाएगा और ये एग्ज़ाम आपका एनटीए लेगी। ठीक है, और इसके बाद <clears throat> यहाँ लिखा गया है ग्रुप सी सीईटी का रिजल्ट जो है वो 20 तारीख तक आ जाएगा। ठीक है, पाँच छः नवंबर को सीईटी का रिजल्ट 20 दिसंबर तक, कह तो रहे हैं 20 दिसंबर तक रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर और लिखा है यहाँ एक दो दिसंबर को ऑब्जेक्शन मांगे जाएंगे और तीन दिन का समय दिया जाएगा। ठीक है, और इसके लिए जो भर्ती प्रक्रिया यानी कि आपका जो ग्रुप सी का एग्ज़ाम होगा, जो आगे और अदर एग्ज़ाम होंगे, जैसे मेंस लगा लीजिए, प्री तो आपका सी टी सी एग्ज़ाम हो गया ग्रुप सी का, और ये जो आपका मेंस एग्ज़ाम होगा वो मई तक हो जाएगा। ठीक है, इसके साथ साथ ग्रुप डी की प्रक्रिया भी जारी रहेगी। तो यही सब कहा गया इसमें। और पीपी यानी कि परिवार पहचान पत्र से वेरिफिकेशन की जा रही है। बस आज की वीडियो में इतना ही बताना था। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और अगर आप इसके लिए तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ बने रहें। और पाँच तारीख मंडे से मैं आपको पूरा हरियाणा जी के स्टार्टिंग से हिस्ट्री और ये सब कराऊंगी। ठीक है, साथ साथ हरियाणा करंट अफेयर की भी डेली क्लासेस रहेंगी। अगर किसी स्टूडेंट को प्रिपरेशन करनी हो तो वो हमारे चैनल के साथ बना रह सकता है। Thank you, धन्यवाद।